इस समय में उत्तर प्रिदेश के जनपत्र रोजाबाद रॉयल गार्डन में खड़े हुए हैं जने नायक कपूरी ठाकर जनवोस्तप और जन जैनती समारों में आज नन समाज को एकत्रित करने का यहां संकल प्लिया है यहां के विशिष्ट बतोर जो हमारे उत्तर प्रिदेश पूर मंत्री ठाकर जैवीर सींग और पैचाने की कोई जरूत नहीं है व्यक्तित के दनी है आईए उनसे बातचीत करेंगे कि किस तरीके का आप यहां पर संदेश दे रहे हैं सर सकते पहले मैं आपा स्रादर करूँए सर आज जो जन आये कपूली कर्वादी आप चलता को क्या दिस देना का रहा है आप संदोर जन में कह रहा है जन लायक कपूली है तो स्वहम में सिर्थ करता है कि कपूली ठापर जी एक नों सिर्थ के लिए लाइगा दिस देना का रहा है विए यह भी संदेश समाज को देने का का दिया गरीव से गरीव परिबार में जनमान का वेटा भी राहे नहें ते कामाच खेसर ना करी बूज़न है अपने कित्तत तो बेट्टतों के बलबल नब सरक ब्यार के वो बुक्तर के बने बलक पूरा देश में जन्न आये कि रूप में अपने च्छे मनाई और आज उनसे पूरे समाज इस सर्क्ता समाज अपने मनोबल से आज आगे हैं क्या लगता है कि जो आज सरकारे चल रही हैं क्या सरकारे क्या सविता समाज को अपनी और प्रियास करेंगी कि कोई भी समाज को लाए नित पर खातूरों से पूरे में चीने आते हैं कि अपूरी ठागुर ने यही जीवन पर पेड़ा में दिये कहजिकारों को लेने का जज़वा होना ती है समाज को ज़िवा होता है यह अपना हक अपना अजिका सरच ज़नाय कपूर टागुर जी बिहार के पहले हुप मुप मंत्री और इन्हों ने किसानों के लिए बहुत कंदस किया जो इससमें हालात है वर्तमान जो हालात है किसान अपनी बातों पर अड़े वे तर किस तरीके का यह मामला है केंसे सांती और सौहार विवस्ताव पाई देज के संबाले में पेट बने का काम किया तो सम्माल के साथ ही संबाजनक हल निकलेगा सरकार्टी वर से सर कई बार तर वारता हुई वारता हैं विटपल हुई 26 जनवरी को वह गुच गे रिंग रोड से लेके अंदर गुच गुच गे समाज के कोई ऐसे लोग जो समाजिक चत्रों वही होंगे किसान कभी अज़ा कम नहीं करता है सर आज आप पत्री पत्पर नहीं हैं लेकिन आप व्यक्तित के धनी हैं लोग और यह आद्रा मंडल में आपकी चभी बहुत अच्छी है उत्तर प्रदेश में आप मंत्री भी रहे हैं लगी बहुत अच्छी में लोग सभा के एंपियल जीत के आए 14 में हम लोग रिकार्ड एत्यादिक जीत के साथ आए कि उसक्तर में उस्तर प्रदेश में जादा इमएन लेकर बनाएं और उससे जादा आहमने लेकर दो यह वह दो स्थरकर बनाएं यह भावना है उसक्तर वार्दी इंड़ पारी कि परिशले